Hello, good morning children. आज हम आपकी फिफ्थ क्लास में इंग्लिश में lesson number eleven the three cries को रीड करेंगे। What is the name of the lesson? The three cries. Three cries mean, three mean कौन? तीन। एंड क्राइज मीन रोने वाले, तीन रोने वाले। तो चलिए अब हम इस लेसन को स्टार्ट करते हैं। आपके सामने ये क्या लिखा हुआ है? Pre reading. प्री रीडिंग क्या होता है? पढ़ने से पहले। रीडिंग मीन पढ़ना, प्री मीन उससे पहले, पढ़ने से पहले। आपके सामने टू क्वेश्चन दे रखे हैं, इसको मैं आपके सामने स्टार्ट करती हूँ। Have you ever met a person who doesn't know how to read and write? इसका मतलब क्या है कि क्या मेट मीन क्या होता है? मिलना। पर्सन मीन व्यक्ति, और रीड मीन पढ़ना, राइट मीन लिखना। क्या आप अपनी लाइफ में, अपनी ज़िंदगी में किसी ऐसे व्यक्ति से मिले हैं जो ना तो पढ़ना जानता हो और ना ही लिखना जानता हो? तो बच्चों बताओ, क्या आप अपनी लाइफ में, अपने आस पड़ोस में, आपने अपने घर में किसी ऐसे व्यक्ति को देखा है जिसको ना तो पढ़ना आता हो ना ही लिखना आता हो? तो मुझे लगता है आपके आसपास ज़रूर ऐसे बहुत से व्यक्ति होंगे जिन्हें पढ़ना लिखना नहीं आता होगा। तो आप इसमें क्या लिख सकते हैं? Yes, I have met many such a person who don't know how to read and write. कि हाँ, मैं ऐसी बहुत से लोगों को जानता हूँ जो मेरे आसपास हैं जो पढ़ना लिखना नहीं जानते हैं। ठीक है, तो आप इसमें ऐसे लिख सकते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू है, what are the problems he she may face due to his her inability to read and write. Problems क्या होते हैं? समस्याएं। ऐसी कौन सी समस्याएं का सामना करना पड़ता है किनको, जो आ, पढ़ने और लिखने में अयोग्य होते हैं। इनएबिलिटी क्या होते हैं? जो सक्षम नहीं होते। देखिए, due to his inability to read and write what are the problem. उनके सामने क्या क्या समस्याएं आती हैं उन लोगों के सामने जो ना तो पढ़ पाते हैं और ना ही लिख पाते हैं। तो बताइए क्या प्रॉब्लम्स आती हैं? कि प्रॉब्लम्स आती हैं सबसे पहले कि वो दूसरों पर डिपेंड रहते हैं, दूसरों पर निर्भर रहते हैं। तो आप इसमें लिख सकते हैं कि they are totally dependent on others.
To know about things happening around them. जो भी उनके आसपास घटनाएँ होती हैं उनकी जानकारी हासिल करने के लिए, उनका पता करने के लिए उनको क्या करना पड़ता है, आ, उन्हें दूसरों पर डिपेंड रहना पड़ता है, निर्भर रहना पड़ता है। तो इसमें आप ये लिख सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ से हमारा लेसन स्टार्ट हो गया। अब यहाँ से मैं स्टार्ट कर रही हूँ, आप देखिए। One day an old woman got a letter from her son. One day, एक दिन, ओल्ड मीन बूढ़ी, वीमेन मीन औरत। ये आपको यहाँ पर ये देखिए ओल्ड वीमेन दिख रही है ना, बूढ़ी औरत नजर आ रही है। और इसके हाथ में क्या है, ये लेटर है। इसके हाथ में क्या है, ये लेटर। लेटर मीन पत्र, चिट्ठी। और गॉट मीन मिला। From her son, son mean बेटा। एक दिन एक बूढ़ी औरत को अपने बेटे का एक पत्र मिला। The son lived far away. Far away mean क्या होता है, दूर रहता था, दूर रहना। और सन मीन बेटा, लिव्ड मीन रहता था, उसका बेटा जो है दूर रहता था। The old women could not read. Read mean पढ़ना। जो बूढ़ी औरत थी वो क्या नहीं कर सकती थी, पढ़ नहीं सकती थी। तो जब पढ़ नहीं सकती तो उसके हाथ में लेटर आया, तो वो अब सोच रही थी वो क्या करे। So she waited in front of her house. House mean घर, और वेटेड मीन इंतजार करने लगी। किसका, किसी भी व्यक्ति का, कि उसके घर के आगे कोई भी आए और वो उसको पत्र प-, पकड़ा दे और कहे कि इसको पढ़कर दिखाए। So she waited in front of her house, इसलिए वो अपने घर के आगे किसी का इंतजार करने लगी। When I see someone I will call him. क्या कहती है कि जब भी मैं किसी को देखूंगी तो मैं कॉल कर, उसे कॉल हिम मतलब उसे बुला लूँगी मैं। मेरे घर के आगे से कोई जाएगा तो मैं उसे क्या करूँगी, बुला लूँगी। Then he will read the letter for me. तब वो क्या करेगा, वो जो, जो भी यहाँ से जाएगा वो मेरा पत्र मुझे पढ़कर दिखा देगा। ठीक है, यहाँ तक आपको समझ में आ गया। अब आगे देखते हैं। Soon a warrior came. Warrior mean क्या होता है, योद्धा। योद्धा क्या होता है, जो युद्ध में लड़ता है। देखिए ये आपको वॉरियर आपको यहाँ पर नजर आ रहा है, ये वॉरियर है। कौन है ये वॉरियर? देखिए इसके हाथ में तलवार दिख रही है। ये युद्ध में लड़ने वाला व्यक्ति जिसको हम वॉरियर बोलते हैं, योद्धा जो लड़ाई करता है। वो अचानक वो वॉरियर वहाँ से जा रहा था। कौन जा रहा, ये वॉरियर आपको नजर आ रहा है।
Soon a warrior came. ये देखिए वॉरियर की spelling W A double R I O R. एक योद्धा वहाँ से आया, वहाँ आया। The old women called him and gave him the letter. तो बूढ़ी औरत ने क्या किया, उसको बुलाया, कॉल्ड हिम उसे बुलाया, and gave him the letter और उसे पत्र दिया। क्या दिया? उसको पत्र दिया। और क्या कहा? Please read this letter for me, कृपया करके मेरा ये पत्र मुझे पढ़कर सुना दीजिए। उसने उसको कहा please read this letter for me, मेरे लिए मेरा ये पत्र पढ़कर सुना दीजिए। The warrior took the letter and looked at it. Warrior mean योद्धा, योद्धा ने पत्र को लिया एंड लुक्ड एट it और इसकी तरफ देखा। किसकी तरफ देखा? लेटर की तरफ देखा। तो उसके बाद आगे क्या हुआ? Tears welled up in his eyes. Tears mean क्या होता है? आंसू। टीयर्स मीन आंसू और आईज मीन आपको पता है आंखें। वेल्ड अप मीन आंसू आ गए, आँख, आंखों में से आंसू बाहर निकलने लगी। Tears welled up in his eyes, उसकी आंखों में आंसू आ गए। He began to cry bitterly. अब बिटरली मीन क्या होता है? फुट फुट कर रोना, जोर जोर से रोना। उसने जोर जोर से रोना शुरू कर दिया। He began to cry bitterly, उसने फुट फुट कर रोना शुरू कर दिया। बिगिन मीन शुरू कर दिया। क्यों रोना शुरू किया? अब हम आगे देखते हैं इसमें। The old women was shocked. The old women was shocked. Shocked mean हैरान हो गई। बूढ़ी औरत जो है उसको बड़ा आ, मतलब अजीब सा महसूस हुआ कि आ, क्या हुआ ऐसा कि जोर जोर से रोने लग गया। Is something wrong with my son, कि क्या मेरे बेटे के साथ कुछ बुरा हुआ है, गलत हुआ है। How is she, वो कैसा है। She began to ask, उसने उससे पूछा, पूछना शुरू किया। किससे? वॉरियर से। वॉरियर को कहा कि ऐसा क्या हुआ कि तुम मेरे पत्र को देखकर रोने लग गए हो, तो क्या मेरे बेटे के साथ कुछ गलत हुआ है, तो मुझे बताओ। But the warrior did not answer. Warrior योद्धा, योद्धा ने कोई भी आंसर नहीं दिया, कोई भी उत्तर नहीं दिया। ही ओनली क्राइड मोर, वो और जोर जोर से रोने लग गया। ही क्राइड मोर, वो और भी अधिक ज़्यादा जोर से रोने लग गया। Now the old women was worried. अब जो, जो बूढ़ी औरत थी उसको और भी अधिक चिंता हो गई, अरे ये क्या, ये तो और भी जोर से रोने लग गया है। बट उसने फिर उस क्या कहा, I am sure, I am sure something dreadful has happened to my son.
I am sure का मतलब क्या होता है? मुझे विश्वास है। I am sure मुझे पूरा विश्वास है। Something dreadful has happened to my son. मुझे लग रहा है मेरे पुत्र के साथ कोई भयानक घटना घट गई है। समथिंग ड्रेडफुल क्या होता है? भयानक घटना, दुर्घटना, कुछ भी मुझे ऐसा लग रहा है कुछ गलत हुआ है। और she and she began to cry too, और उसने भी ज़ोर ज़ोर से रोना शुरू कर दिया। कितने? बूढ़ी औरत ने, वो भी ज़ोर ज़ोर से रोने लग गई। फिर आगे क्या हुआ? A little later a peddler came by. A little later a peddler came by. A little later क्या होता है? थोड़ी देर के बाद। थोड़ी देर के बाद पेडलर होता है फेरी वाला। ये पेडलर मीन क्या होता है? फेरी वाला। आप देखते हो आपके आपकी गली में भी कुछ फेरी वाले आते होंगे, सामान बेचने वाले। वो कोई टोकरी में भी ले रहे होते हैं, कोई रेडी पे भी ले रहे होते हैं, कुछ सामान बेचते हैं ना, तो उसको हम क्या बोलते हैं? पेडलर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पेडलर। केम बाय, वहाँ से गुजरा। थोड़ी देर में जो फेरी वाला था वो वहाँ से गुजरा। He saw the two crying, उसने उन दोनों को रोते हुए देखा। क्या किया? He sat next to them and joined in their crying. He sat next to them. जब वो फेरी वाला वहाँ से निकला और उन दोनों को रोते हुए देखा तो वो उसने क्या किया, वो भी उन दोनों के साथ वहाँ पर बैठ गया और ज्वाइन किया उनको। और ज्वाइन मतलब उन उनके रोने में, वो दोनों रो रहे थे तो वो भी रोने लग गया उनको देख के। आप बताओ तीन जने रोने लग गए, है ना? स्टोरी में आप यही देख रहे हो ना कि पहले तो वरियर आया, वो रोने लग गया, फिर पेडलर वहाँ पर आया, वो भी उनको ज्वाइन किया उसने और वो भी ज़ोर ज़ोर से रोने लग गया। तो बच्चों इस स्टोरी में हम अभी यहाँ तक हम पढ़ेंगे, अगली वीडियो में हम आगे के पार्ट को समझेंगे। तब तक आप इसको रीड कीजिए और अच्छी तरह से स्टोरी को समझिए।